अंकिता हमारी बहन है, आपकी भी बहन है, और हमें बहुत दुख है, हर एक को कष्ट है दिल में, क्योंकि हमारे घर में बहन बेटियां हैं। लेकिन बिल्किस बानो वो कौन है? क्या उन्होंने सपने में सोचा होगा उनके साथ जो निर्मम ये सारी घटनाएं हुई, ये क्रूरता की सबसे बड़ी घटनाएं जो बिल्किस बानो के साथ हुई है, मीडिया तो नहीं दिखा रही है। आपने उसके ऊपर तो सवाल पूछा नहीं, क्यों नहीं आपने मेरे से पूछा कि उन लोगों को माला क्यों पहनाया गया जब वो जेल से निकल रहे थे, मुस्कुरा रहे थे, वो आप नहीं। लेकिन अब आप मुझसे पूछोगे कि शाहरुख का मुस्कुराता हुआ चेहरा, जिस तरह शाहरुख का अंकिता हत्याकांड में मुस्कुराता हुआ चेहरा आपको चुभ रहा है ना मेरे भाई, मुझे वो भी चुभ रहा है। और मुझे बिल्किस बानो के हत्यारों को जब आप लड्डू खिलाते और मीडिया में दिखाते हो, मुझे वो भी चुभ रहा है। आपने कुकर्मियों को छोड़ा है, आपने कोई सज्जन व्यक्ति को नहीं छोड़ा। लोग किससे डरते हैं? जंगली जानवर से डरते हैं या भेड़ बकरी से डरते हैं? आप मुझे बता दीजिए। लोग जंगली वहशी दरिंदों से डरते हैं, और ये जंगली और वहशी दरिंदे थे, और इनकी केवल एक जगह है, वो है जेल। और इसके लिए अभी मुहिम पूरे भारत में चल रही है। समाचार लाएगा कौन? विपक्ष की भूमिका निभाएगा कौन? जनता की पीड़ा को उठाकर लाएगा कौन? अब रवीश कुमार का होगा क्या? क्या रवीश कुमार आएंगे मुख्य धारा में? क्या वो कुछ कर पाएंगे? विधान के मूलभूत नियमों का पालन हो रहा है। आपने संविधान की बात तो उठा दी पत्रकार महोदय, आप मुझे बताइए कि जीवन भर जो आजीवन कारावास होती है वो क्या होती है? मृत्यु तक। राष्ट्रपति चाहे तो उनकी सजा कम कर सकते हैं। अभी तो पंद्रह साल भी नहीं हुए थे, आपने पंद्रह पंद्रह लोगों को जेल से निकाल दिया, जिसके परिवार में पांच पांच खून हो जाते हैं, बलात्कार हो जाते हैं, एक अजन्मे शिशु तक की मृत्यु होती है। कहाँ है आ, संविधान के दायरे? कौन मान रहा है संविधान को? ये गुजरात की घटना बता रहा हूं मैं आपको, बिल्किस बानो केस, ये कोई अमेरिका की खबर नहीं है, और आप मुझे संविधान की बातें बता रहे हैं। जी बोलिए।
देवेंद्र जी, एक सवाल है कि क्या पूजा और नमाज भी सरकार से अब पूछ के घर पे करनी पड़ेगी?
देखिए, ये तो साफ संदेश दिया जा रहा है भाई, जब आप जा रहे हैं, अब आपको कहीं आ, माइक लगाने की जो व्यवस्था है वो मैनेजमेंट भी गवर्नमेंट कर रही है। आप आस्था की कोई भी काम आप टेंट नहीं लगा सकते। हाँ, एक बात मैं आपको बोल दूंगा, अगर आप इस पार्टी से संबंधित हैं तो शायद परमिशन की जरूरत ना पड़े। सवाल यह है कि जो भी बीजेपी से संबंधित है उनके लिए तो कायदे कानून अलग है ना। जी
ये चलते थोड़े झारखंड के तरफ, अंकिता का केस बहुत जोरों शोरों से अभी दिख रहा है, कहा जाता है हिंदू मुसलमान का एंगल भी जोड़।
जी नहीं, मैं आपको बीच में रोकूंगा। आप मुझे ले जा रहे हैं झारखंड में, जानता हूं आपका मकसद क्या है कि झारखंड में ले जाऊं, अंकिता के हत्याकांड की बात करें, उनके ऊपर जो पेट्रोल जला के जो हत्या हुई एक तरह से उनके निर्मम हत्या, और शाहरुख, यही चाहते हैं ना आप? आपको टेस्ट चाहिए।
लव जिहाद लव जिहाद लव जिहाद
नहीं नहीं नहीं, नहीं आपको नहीं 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 सुनिए सुनिए, ये नहीं नहीं ये बेकार की बात है, आपको टेस्ट चाहिए है ना?
नहीं, लव जिहाद बोला जा रहा है, टेस्ट हम राजनीति पार्टी थोड़ी है सर।
नहीं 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 सुनिए सर, आपको टेस्ट चाहिए। नहीं नहीं, आपको टेस्ट चाहिए तो एक काम कीजिए ना, उससे पहले जरा गुजराती चल लीजिए। झारखंड से पहले गुजरात का सफर क्यों नहीं कर रहे हैं आप? मुझे उससे पहले कुलदीप सेंगर का सफर कीजिए, उन्नाव का सफर कीजिए, मनीषा वाल्मीकि का कीजिए। अचानक आपको अंकिता की याद आ गई। चलिए, अंकिता हमारी बहन है, आपकी भी बहन है, और हमें बहुत दुख है, हर एक को कष्ट है दिल में, क्योंकि हमारे घर में बहन बेटियां हैं। लेकिन बिल्किस बानो वो कौन है?
क्या उन्होंने सपने में सोचा होगा? उनके साथ जो निर्मम ये सारी घटनाएं हुई, ये क्रूरता की सबसे बड़ी घटनाएं जो बिल्किस बानो के साथ हुई है, मीडिया तो नहीं दिखा रही है। आपने उसके ऊपर तो सवाल पूछा नहीं, क्यों नहीं आपने मेरे से पूछा कि उन लोगों को माला क्यों पहनाया गया जब वो जेल से निकल रहे थे, मुस्कुरा रहे थे, वो आप नहीं। लेकिन अब आप मुझसे पूछोगे कि शाहरुख का मुस्कुराता हुआ चेहरा, जिस तरह शाहरुख का अंकिता हत्याकांड में मुस्कुराता हुआ चेहरा आपको चुभ रहा है ना मेरे भाई, मुझे वो भी चुभ रहा है। और मुझे बिल्किस बानो के हत्यारों को जब आप लड्डू खिलाते और मीडिया में दिखाते हो, मुझे वो भी चुभ रहा है।
लेकिन मोदी जी तो कहते हैं ना कि महिला सम्मान की बात करते हैं, गुजरात में तो उन्हीं की सरकार है, तो कहीं ना कहीं महिला सम्मान की बात तो कर रहे हैं।
देखिए, महिलाओं के सम्मान की बात करने के लिए ना आप मुझे किसी नेता का नाम मत बताइए। सबसे बड़ी बात बता दूं कि बीजेपी के शासित प्रदेशों में महिलाओं के खिलाफ जो अत्याचार है वो सबसे ऊपर है। उत्तर प्रदेश
लेकिन मोदी जी भावुक हो गए थे लाल किले से।
भावुक हो गए थे, भावुक
हाँ
जी लाल किले जी
हो गए थे।
हाँ।
और, और ये बिल्किस बानो के लिए भावुक नहीं होते आप।
उन्हीं के लिए
आपका दिल नहीं पसीजता, आपका दिल नहीं पसीजता पत्रकार महोदय, आपको कष्ट नहीं होता।
नहीं, हमारा तो अंकित अंकिता अंकिता की इंसाफ की बात कर रहे हैं, वहां भी दिल पसीज रहा है, आप लोग बोलने से बच रहे हैं।
देखिए, हम कहीं बोलने से नहीं बच रहे, हम तो एक बात बोलते हैं। मैं तो झारखंड पुलिस को भी बोल चुका हूं कि जब शाहरुख आराम से चल रहा है यानी आपका प्रभाव खत्म है। अगर एक बलात्कारी, अगर एक हत्यारी, हत्यारा, अगर कोई किसी को पेट्रोल में जला दे, कोई एसिड फेंक दे, ऐसे लोग पुलिस की गाड़ी में मुस्कुराते हुए बैठ रहे हैं तो पुलिस के ऊपर सवाल है, रिजाइन दे देना चाहिए। अगर ब्राह्मण होना ही संस्कारी का परिचय है तो फिर तो रामचरितमानस का जन्म ही नहीं होता, फिर तो महाभारत की सृष्टि नहीं होती। अब एक पार्टी लाइन तो तय नहीं करेगा ना, भाजपा के कार्यकर्ता तय करेंगे।
तो ब्राह्मण को संस्कारी आप नहीं मानते हैं?
नहीं मानता हूं, मैं खुद ब्राह्मण हूं, ऐसी क्या बात।
हाँ, तो संस्कारी आप तो है ना,
मैं दोबारा आपको एक बात बोलूंगा, एक क्रिमिनल की कोई जाति नहीं होती। क्या किसी का माँ बाप सिखाते हैं तुम किसी का बलात्कार करो? क्या किसी का माँ बाप सिखाता है तुम किसी का हत्या करो? कोई ये करना नहीं सिखाता। निजी स्वार्थ, पॉलिटिकल जरूरतें और पैसे की जरूरत और नीचता, तो ऐसों के लिए आप जाति को बीच में लाएंगे तो ये तो मीडिया का भी अपमान है।
तो ये कौन लोग हैं जो संस्कारी बता रहे हैं?
पॉलिटिकल है, प्योर पॉलिटिकल है। जिनका काम है उनको गुजरात का एजेंडा दिख रहा है, उन्हें गुजरात जितना, मेरी बात सुन लिए, पूरी दुनिया रिसेशन में जा रही है। अब चाहे देश का सब चीज बिक जाए, लेकिन 2024 के पहले ये सबको संस्कारी दिखाएंगे। क्यों? क्योंकि गुजरात मिशन नहीं है, मिशन भारत है, 2024 है। अभी तो बिहार से शुरुआत हुई है, अभी उल्टे पांव शुरू, लेकिन अभी हर काम करेंगे। तो ताजा घटना, अब मैं ये नहीं जानता, बहुत सारी खबरें आ रही हैं झारखंड की भी, दुमका भी, बहुत चित्र भी वायरल हो रहे हैं, लेकिन मैं एक बात बोलूंगा, मैंने उस पीड़िता की आखिरी वीडियो सुनी है, मैंने वो स्टेटमेंट सुना और देखा है, और आत्मा मेरी जल रही है, लेकिन मेरी आत्मा बिल्किस बानो के लिए भी उतनी जल रही है, क्योंकि उनके परिवार के इतने लोगों की हत्या हुई है, एक आदमी पंद्रह लोगों को रिहा किया, इसके लिए गुजरात सरकार दोषी है और मोदी जी की सरकार दोषी है।
लेकिन रेबल जी जिस तरह से पूरे गांव के लोग खाली करके जा चुके हैं, वो जब दोषी छोड़े गए हैं उसके बाद उनके अंदर भी डर का माहौल है। बिल्किस बानो भी गांव छोड़ दी।
देखिए, मैं एक बात आपको बोलूंगा, अगर किसी के बलात्कारियों के आप खुला छोड़ दोगे तो उन्हें भय नहीं होगा। बलात्कार कब होता है? भय वाले संसार में, जहां भय का माहौल हो। अगर बलात्कारी छूट जाए वो भी दस दस पंद्रह पंद्रह, तो क्या दिल में वहम नहीं होगा, डर नहीं होगा?
भाई आपने हत्यारों को छोड़ा है, आपने कुकर्मियों को छोड़ा है, आपने कोई सज्जन व्यक्ति को नहीं छोड़ा। लोग किससे डरते हैं? जंगली जानवर से डरते हैं या भेड़ बकरी से डरते हैं? आप मुझे बता दीजिए। लोग जंगली वहशी दरिंदों से डरते हैं और ये जंगली और वहशी दरिंदे थे और इनकी केवल एक जगह है, वो है जेल। और इसके लिए अभी मुहिम पूरे भारत में चल रही है। जंतर मंतर में विभिन्न तरह के जो सोशल ऑर्गेनाइजेशन एक्टिविस्ट मेहनत कर रहे हैं, इसमें आप लोग भी अपनी भूमिका निभाइए। लेकिन केवल हिलाते हुए मेरे को एक वीडियो के लिए मत पूछिए कि दुमका में क्या हुआ। जो दुमका में हुआ वो भी उतना गलत है, जो गुजरात में हुआ वो उससे भी ज्यादा गलत है।
लेकिन लेकिन जिस तरह से भाजपा के नेता आरिफ मोहम्मद खान कह रहे हैं कि अगर दिक्कत है तो कोर्ट जाइए आप।
आप मुझे एक बात बताएं, जस्टिस सीवी रमन्ना हमारे देश के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, जाते जाते उन्होंने क्या बोला कि इस देश में न्याय मांगने वाला जब तक पैसा वाला ना उसे न्याय नहीं मिलता।
हाँ।
बराबर? आप लोगों ने देखा होगा टीवी में इतने बड़े बड़े स्टेटमेंट है। उन्होंने ये भी बोला कि अब खोजी पत्रकार खत्म हो रहे हैं। चीफ जस्टिस कह रहे हैं, उसी बीच यू यू ललित का आना और उसी बीच इतनी बड़ी बड़ी मूवमेंट होना, अगर किसी ने नमाज पढ़ ली तो लड़ाई, अगर किसी ने कुछ खा लिया तो लड़ाई, अगर खाना खाना पहनने से भी लड़ाई है ना, तो आप जान लीजिए हमारी आर्थिक, हमारी मानसिक और हमारी सामाजिक स्वतंत्रता का कोई लेवल बचा भी है या नहीं है। ये मोदी जी और बीजेपी की बात नहीं है।
लेकिन तो जानबूझ कर क्या ये अजान, नमाज, हर चीज को जो टारगेट किया जा रहा है, क्या लगता है राजनीतिक लाभ के लिए जानबूझ कर किया जा रहा है?
देखिए मैं एक बात बोलूंगा, भारत में डाइवर्जन पसंद है, भारत को लोगों को ना कुछ हद तक गॉसिपिंग बहुत पसंद है मुझे लगता है। अन्यथा युवाओं के रोजगार की बात क्यों नहीं हो रही है? अन्यथा इतने बड़े बड़े स्कैंडल की बात क्यों नहीं हो रही है? आज आप देखते हैं दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया शराब नीति के ऊपर इतना हवा मच रहा है, कितना करोड़, डेढ़ सौ करोड़, इक्कीस हजार करोड़ का एबीजी शिपिंग घोटाला है, आप लोग उसके लिए क्यों नहीं बोलते हैं? चौंतीस हजार रुपए का डीएचएफएल घोटाला है, चौंतीस हजार करोड़, इसके ऊपर क्यों नहीं हो रही है? आप ये बताइए, मुंद्रा पोर्ट पे इक्कीस हजार रुपए के इक्कीस हजार करोड़ का ड्रग्स, सोचिए मेरे भाई, कहां से आ रहे वो ड्रग्स? अदानी जी का पोर्ट है, उसके ऊपर मीडिया कवरेज नहीं होगी। पत्रकार महोदय ने बोला कि उनकी लोकप्रियता बढ़ रही है, क्या आपको पता है उनकी पतंजलि घी का नमूना फेल हो गया है? क्या आपने खबर देखी है?
देश स्वदेशी बना रहे हैं।
अगर वो फेल, सुनिए, लेकिन फेल हो गया ना, अगर फेल हो गया यानी वो घी खराब था, ना जाने करोड़ों लोगों ने खाया होगा, यानी पेट में अगर कैंसर हो रहा होगा तो किसके लिए हो रहा होगा?
हाँ।
क्या ये विषय नहीं है? क्या ये जांच का विषय नहीं है? अगर वो फेल हुआ तो क्यों ना उनका प्लांट बंद कर दिया जाए? ये राष्ट्र का निर्माण हो रहा है क्या इस तरीके से? ये मैं नहीं बोल रहा हूं, विभिन्न पेपरों में, विभिन्न अखबारों में, विभिन्न मंचों में ये दिखाया जा रहा है उनका घी का नमूना फेल हो गया।
तो पहाड़ से जाके जड़ी बूटी ला के बनाते हैं तो इसमें भी दिक्कत है आपको?
भाई मुझे कहां दिक्कत है, नमूना तो लेबोरेटरी में फेल हो रहा है ना, मैं तो साइंटिफिक लेबोरेटरी हूं नहीं पत्रकार महोदय।
तो वो खुद जाते हैं पहाड़ों में खोजते हैं चीजों को।
तो पहाड़ों में लाके जड़ी बूटी लगा के ऐसा डाल रहे हैं घी में कि घी फेल हो जा रहा है।
एक आध गलत हो गया होगा।
एक आध गलत हो गया होगा। देखिए अब वो एक आध में अगर किसी का तबीयत और लीवर खराब हो गया होगा और उसके जीवन की लीला खत्म हो गई होगी, तब आप क्या बोलेंगे? क्या बता सकते हैं कैंसर किन किन कारणों से होता है, लीवर क्यों फेल होता है, हार्ट में क्यों अटैक्स आते हैं? बहुत सारे रीजन है। मैं एक बात आपको बोलना चाहूंगा, ये भी सवाल कीजिए ना, लेकिन नहीं, आप लोगों को तो केवल हिजाब चाहिए, आप लोगों को तो वो हिसाब ही नहीं चाहिए ना।
तो राजनीतिक पार्टियां जो है, नेता जो है, जो आप जैसे प्रवक्ता हैं, वही तो लाते हैं, हम लोग कहाँ लाते हैं?
जो पहली बात तो पत्रकार महोदय मैं आपको बता दूं, मैं कोई पार्टी का प्रवक्ता नहीं हूं, ना ही मैंने कोई सदस्यता ली है।
मैं एक एक्टिविस्ट हूं, मैं विपक्ष के लिए मेहनत करता हूं, क्योंकि देश में एक मजबूत विपक्ष हमारी जरूरत है और आपकी भी जरूरत है, क्योंकि लोकसभा और राज्यसभा में सवाल उठाने वाले मैं और आप नहीं होंगे, उन्हें तब सुना जाएगा जो वहां पे होंगे। इसलिए हम लोग विपक्ष को मजबूत करने का प्रयास कर रहे हैं। लेकिन आज देखिए ना, जिसने शिक्षा का इतना बड़ा मॉडल दिया, वहां ईडी, ममता बनर्जी के घर में सीबीआई, लालू के बच्चों के ऊपर, लालू प्रसाद यादव के बच्चों के ऊपर ईडी सीबीआई। लेकिन सबसे मजे की बात, एक भी भाजपा के नेता के ऊपर ईडी सीबीआई क्राइम ब्रांच का कोई छापा नहीं है।
लेकिन लेकिन सर तमाम मीडिया चैनल में तो यही चल रहा है ना कि अगर वो लोग निर्दोष है तो डर क्यों लग रहा है? हाँ बौखलाए क्यों है मनीष सिसोदिया लालू यादव क्यों?
अब आप, आप पत्रकार बात, अब, अब बात वही बात हो गई ना कि पूरे देश में घोटाले करने वाले केवल यही।
हाँ
चलिए आपकी बात पूरी करता हूं, कौन सी मीडिया आप खबर उठाएगी?
हाँ।
एनडीटीवी में उनतीस पॉइंट सिक्स परसेंट का शेयर अब अडानी जी ले गए।
हाँ।
बताइए समाचार लाएगा कौन? विपक्ष की भूमिका निभाएगा कौन? जनता की पीड़ा को उठाकर लाएगा कौन? अब रवीश कुमार का होगा क्या? क्या रवीश कुमार आएंगे मुख्य धारा में? क्या वो कुछ कर पाएंगे? ये जो जो लोग हम पे क्यों मुकदमे हुए, केवल यही कारण था, जो बोलेगा उसके ऊपर लगा दो कोई ना कोई पीछे, जो इनके खिलाफ होगा उनके ऊपर ईडी लगा दो। संजय सिंह के मुकदमे, आज राहुल गांधी के ऊपर ईडी का छापा, सोनिया गांधी पे छापा। विपक्ष को बंद करने की कवायद है, मीडिया को अपनी जिम्मेदारी निभाने की जरूरत।
ठीक है।